मैं भारत को भारतियता की माननिता के आधार पर फिर से ख़़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ जो हो रहा है अच्छा हो रहा है आगे होगा और भी अच्छा होगा तुम क्यों विर्थ चिंता करते हो तुम क्या लाए थे क्या ले जाने वाले हो यह दूसरा रास्ता है और इस रास्ते पर हमको भटकाने वाले 10-20 नहीं हैं सेक्णों लोग हैं रो जाते हैं और माला पकड़ा देते हैं राम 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 राधे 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 राम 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 राधे राधे बस यही करो देश तो ठीक हो जाएगा और जादा उनसे तरक करो तो कहने लगे तुम क्यों व्यर्थ चिंता करते हो तुम क्या लाए थे क्या ले जाओगे जो हो रहा है अच्छा हो रहा है देश लुट रहा है अच्छा हो रहा है आगे लुटेगा और अच्छा होगा वो हमको समझाते और इसी को धरम कहते इसी को धरम कहते और आजकल धरम के व्यापार करने वालों की बाड़ाई हुई है हाँ बहुत बड़ी फौज खड़ी हुई है उनकी एक आया राम की कथा कहेगा 10 करोड लेके जाएगा दूसरा क्रश्म की कथा कहेगा वो 15 करोड लेके जाएगा और आप जैसे भोले भाले मू रख लोग डालते हैं उनके पात्रों में ले जा भाई ये बापू नहीं है ढाकू है बापू नाम तो शरम आती है कहते हुए कहीं से 10 करोड लूटो कहीं से 20 करोड कहीं से 25 करोड और आप लोगों की मجबूरी है कि काले धनका करें क्या इंकम टैक्स वाले पकड़ते हैं तो ये बापूँवों को देते रहते हूं क्या करें उसका और ये बापूद लोग हमें सिखाते रहते हैं जो हो रहा है बाध वाध मैंने देखा है क्या-क्या पाखंड और नोटंकी चलता है भगवान राम की कथा कहने आते हैं और भगवान राम की जिंदगी के वो प्रसंग कभी नहीं सुनाते जो हम में वीरता पैदा करें जो साहस पैदा करें राम की जिंदगी में बहुत साहस का है वीरता का है जब चौदे वर्ष के लिए बनवास चले गए राम तो हमको सुनाई जाती है राम की जो कथा न उसमें कहते हैं, राम ने चौदे साल एक ही काम किया, हाए सीते, हाए सीते, हाए सीते, हाए सीते, हाए सीते, ये सुनाते हैं हमको, हाँ, ये ही सुनाते हैं, निकाल के कहानी में से, और मैं कहता हूँ कि राम को अगर हाए सीते, हे सीते, हाए सीते, ये ही करना था, चौदे साल तो दूसरा विवा क्यों नहीं कर लिया सेकडो राजा तैयार थे अपनी राजकुमारियों को राम को देने के लिए वो तो कर लेते दूसरा विवा क्योंकि हाए सीते हे सीते हाए सीते हे सीते एक इस्तरी के लिए अगर वो इतने ही बिलक रहेते तड़प रहेते दूसरा विवा कर लेते तो यह सब चुप हो जाते फिर बात नहीं करते फिर मैं उनको रामा निकाल के दिखाता हूँ राम ने हे सीते हाइ सीते कहा नहीं कहा ये मुझे नहीं मालूम लेकिन 14 साल वन में रहते हुए सेकडों राक्षसों का संघार किया उनोंने मारा उनको और धर्मराज्य की स्थापना कराई ये कहानी नहीं सुनाते क्योंकि इससे वीरता पैदा होती है, तो राम का जो वीरत्व है, वो नहीं सुनाएंगे आपको उनकी जो कमजोरियां हैं वो सुनाते हैं आपको और राम कथा जब वरनन की जाती है तो मंच में बैठके आहा कैसे आंसू ढलल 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 आंसू निकलेंगे आपको भी रुलाएंगे खुद भी रोएंगे किस बात के लिए ओ राम को वन कमन में इतना कश्ट हो रहा है वन में इतनी तकलीफ हैं हो रही है तो राम की तकलीफों का वरनन कर रहे हैं आसू आ रहे हैं और ये सारा वरनन एर कंडिशन्ड मंच पर बैठकर होता है अपने को तकलीफ नहीं होनी चाहिए राम की तकलीफों का वरनन कर रहे हैं एर कंडिशन मंच चाहिए, एर कंडिशन घर चाहिए रहने के लिए, एर कंडिशन कार चाहिए और चार्टिड प्लेन चाहिए आने और जाने के लिए तब राम की कथा सुनाई जाएगी जो राम जिंदगी भर पैदल चलते रहे जिनोंने अपना रत भी छोड़ दिया था अयोध्या से निकलते समय वो राम ने जिंदगी भर पैदल चलके काम किया और यहाँ एर कंडिशन कारों में घूम घूम कर चार्टेड प्लेन में घूम घूम कर राम की कथा सुनाते हैं वो कथा वता नहीं है वो उद्योग है व्यापार है बिना टैक्स का और मुझे बहुत शरम है ये कहते हुए समय आने पर प्रमान से बात करूँगा कि राम कथा कहने वाले ब्लैक मनी को वाइट मनी करने के काम में लगे हुए एजेंट हैं और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है और मुझे इससे भी बड़ी शरमाती है कहते हुए कि आप जो उनको दे रहे हैं दान के रूप में वो पैसा ब्याज पर उठा रहे है वो दूसरे लोगों को और आपके दिये हुए पैसे से धंदा बना रहे हैं अपना फिर ऐसे क्रश्न की कथा कहने वाले आ जाते हैं कहते हैं रादे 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 और कुछ कहो ही मत रादे रादे कंस को मारा जरासंद को मारा शिशूपाल को मारा अधर्मियों को मारा ये सब थोड़े में रादे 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 बड़े में क्योंकि आपको कायर बनाना है ना निर्वीर बनाना है नपुनसक बनाना है तो वीरता की कहानी क्यों सुनानी है तो चुन चुन कर ऐसी कहानिया सुनाते हैं और मैं आपको बहुत गंभीर बात कह रहा हूं कि ये सारे हमारे देश में जो पाखंडी लोग है ना राम और क्रश्न की कता कहने वाले ये सरकारों के साथ मिले हुए हैं क्योंकि सरकारों ने एक कान में मंत्र फूंका है तुम लोगों का ध्यान इस तरह भठकाते रहो ताकि कोई महंगाई के खिलाफ लड़े गरीबी के खिलाफ न लड़े बेरोजगारी के खिलाफ न लड़े अत्याचार के खिलाफ न लड़े वो डूबा रहे रादे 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 राम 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 बस इसी में और समझाते रो तुम क्या लाए थे तुम क्या ले जाओगे क्यों विर्थ चिंता करते हो जो हो रहा है अच्छा हो रहा है आगे होगा और भी अच्छा होगा एक रास्ता ये है अब दो रास्ते हैं अपने साम एक रास्ता बहगत सिंग का उदम सिंग का, चंदर स्थेकर का एक रास्ता हमारे ये धर्म गुरूओं का पाखंडीयों का जो राम की कथा, क्रश्न की कथा मुझे बहुत ओफर आये है मैं आपको दिल का दर्द बता रहा हूँ सच में कहा रहा हूँ आपसे नाम नहीं लेता मुझे ओफर आए कि तुम कहां बेकार भटक रहे हो मेरे साथ आजाओ मैंने का बापू जी क्या होगा उसमें तो कहने लगे जितना मिलता है वो डबल हो जाएगा मैं बोलना कैसे तो नहीं का तुमारी वाणी में बहुत जोर है और मेरे पास लोगों की भीड़े कठा करने का मजमा लगाने का तरीका है मैं ऐसा डमरू बजाता हूँ कि सब इकठे होते हैं और तुमारी वाणी में जोर बहुत है मिलके लूटेंगे थोड़ा तुमारा थोड़ा मेरा ऐसे खुले ओफर हैं मेरे पास और मैं कहता हूँ बापू जी माफ करो क्यों कहते तुम्हें पैसे नहीं चाहिए मैंने का पैसे ही चाहिए होते तो बहुत रास्ते हैं मेरे पास यही एक बचा है पैसे ही कमाने हैं तो बहुत रास्ते हैं ये एक रास्ता थोड़ी है बहुत तरीके हैं पैसे कमा लूँ घर बना लूँ बीबी बच्चे ले आओं करोड़ पती हो जाओं दस करोड़ पती हो जाओं सो करोड़ पती हो जाओं बहुत आसान काम है ये तो थोड़ी चाला की हो तो सैकड़ों करोड़ बनाना बिलकुल मुश्किल नहीं है इस देश में फिर अंत में तो वही होगा ना सैकड़ों करोड़ हो गए एक दिन डाइबिटीज होगी एक दिन अर्थराइटीस होगा एक दिन हरट अटेक आएगा मैं मरने ही वाला हूँ तो मरना तो है ही वहाँ भी शायद जल्दी मरूं क्योंकि जब शरीर में तामस वृती आती है ना तो जल्दी मरता है आदमी जब तक सात्विक रहता है तब तक थोड़ा दम रहता है तो तामस वृती आएगी मरना मुझे वहाँ भी है तो क्यों ना इस रास्ते पे चल के मरू जहां सात्युक्वरती भी है मरना है ये तो पक्काई है जिन्दा तो कोई रहेगा नहीं तो भगत सिंग्ग का रास्ता क्या बुरा उदम सिंग्ग का रास्ता क्या बुरा चंदरशेखर का रास्ता क्या बुरा कुछ करके मरो न मरेंगे ये सब भी सादू संद पाखंडी राम की कथा सुनाते सुनाते हरटटेक आएगा मरेंगे वो भी डाइबिटी सबको हो रखी है मैंने देखा है नजदीक से जाके सब इंसूलिन लगाते हैं खाते हैं गोलियां अपनी डाइबिटीस नहीं मिटावाते हैं दूसरों को उपदेश देते फिरते हैं ब्लड प्रेशर सबको बढ़ा हुआ है क्योंकि ये जो काला धन है ना इसका हिसाब किताब करने में बीपी ही बढ़ने वाला है सब बीपी की गोलियां खाते हैं सब डाइबिटीस के लिए शिकार है तो दूसरों को उपदेश देंगे तो मैं भी लग जाओं वो एक रास्ता है बगत सिंग, उदम सिंग, चंदर शेकर का भी है मौत तो दोनों में ही आने वाली है बस अंतर इतना है एक मौत ऐसी आएगी जिसको देश और समाज जिंदगी भर याद रखेगा और एक मौत ऐसी आएगी कोई पूछेगा ने का जिसको बगत Mal कि बस्माज़ाद है इनي स्तितने विद मौत बस्माज़